Hello everyone and welcome to Physical Education India. आज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं एक ऐसी यूनिवर्सिटी के बारे में जो कि क्लास ट्वेल्थ के बाद ही आपको बैचलर्स ऑफ Physical Education के कोर्स को करने का ऑफर करती है। मैं इसके पहले हमने कुछ यूनिवर्सिटी डिस्कस करी थी, जैसे कि एल और एल था जो चार साल का बीपीएड करने का ऑप्शन देती थी, इंदिरा गांधी इंस्टीट्यूट था जो बीएससी का ऑप्शन देती थी, लेकिन अब यहाँ पे यानी कि Sri Sri Aniruddhadeva Sports University जो कि आसाम में सिचुएटेड है और गवर्नमेंट ऑफ असम के अंडर आती है, यहाँ से भी आप अपने चार साल का बीपीएड का कोर्स कर सकते हैं। दो हज़ार बीस में यूनिवर्सिटी खुली है, बहुत अच्छी यूनिवर्सिटी है और मैं बहुत अच्छा इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि मेरी अभी रिसेंटली कुछ फैकल्टी मेंबर से यहाँ की बात हुई थी जिन्होंने बहुत अच्छी तरीके से मुझे मेरे सारे क्वेश्चंस का रिस्पॉन्स दिया ताकि मैं इस वीडियो को आपके लिए क्लियरली बना सकूं, ताकि जो बच्चे भी बीपीएड करना चाहते हैं वो यहां से अप्लाई कर सकें। और वीडियो के लास्ट में मैं आपको जरूर सजेस्ट करूंगा कि आपको इस यूनिवर्सिटी में जाना चाहिए या नहीं, मैं आपको इसके बारे में बताऊंगा, लेकिन ध्यान से मैं आपको सजेस्ट करूंगा, डिसीजन आपको खुद लेना है कि आप यहाँ पे अप्लाई करना चाहते हैं या नहीं, ठीक है। तो लास्ट में उस बात को सुनना, बिल्कुल अप्लाई करना है इस कॉलेज में, उसके बाद सारी चीजें देखने के बाद खुद डिसाइड करना कि आपको यहाँ पे अप्लाई करना है कि नहीं। तो इस वीडियो में जितनी भी जरूरी information है, फॉर्म कैसे फिल करना है, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, एडमिशन प्रोसेस क्या है, फीस कितनी है, सीट्स कितनी है, जितनी सारी डॉक्यूमेंटेशन है, सब कुछ मैं आपको इसी वीडियो में बताने वाला हूं। तो वीडियो को लास्ट तक देखना ताकि कुछ भी information मिस ना हो जाए। सबसे पहले बात कर लेते हैं कुछ जनरल इंस्ट्रक्शंस की। तो देखो टोटल सीट्स यहाँ पे फिफ्टी हैं, ड्यूरेशन जो है वो आपका यहाँ पे आठ सेमेस्टर्स का यानी कि चार साल का होने वाला है। सबसे अच्छी बात इस यूनिवर्सिटी की ये है कि ये न्यू एजुकेशन पॉलिसी ट्वेंटी ट्वेंटी में जो आई थी उसको फॉलो कर रही है, जिसका मतलब अगर आप चार साल के कोर्स में बीच में भी ड्रॉप आउट करते हो किसी पर्टिकुलर ईयर में तो उसका भी अवार्ड आपको मिलेगा, जो कि इन्होंने यहाँ पे मेंशन करके रखा है। जैसे कि अगर आप चार साल के कोर्स में पहले साल में एग्जिट कर जाते हो तो आपको Physical Education का एक सर्टिफिकेट दिया जाएगा, ठीक है, जैसे कि यहाँ पे मेंशन है। अगर आप दो साल में छोड़ते हो तो आपको डिप्लोमा मिलेगा Physical Education का, तीन साल में छोड़ते हो तो बैचलर ऑफ Physical Education की डिग्री मिलेगी, और अगर पूरा कोर्स कंप्लीट करके निकलते हो तो फिर bachelor of Physical Education honours with research आपको यहाँ पे जो डिग्री है वो ग्रांट होने वाली है, यानी कि इसके बाद आप रिसर्च के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो ये न्यू एजुकेशन पॉलिसी जो है वो बहुत अच्छी है, लेकिन मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि ये एक दो तीन साल में छोड़ने का प्लान बिल्कुल भी मत करना, पूरा कोर्स को कंप्लीट करना चार साल का, ताकि जो बेस्ट वैल्यू है वो आपको उस यूनिवर्सिटी से मिल सके। एंड होपफुली इन्होंने भी यहाँ पे इस चीज को कहीं ना कहीं मेंशन जरूर किया होगा, ठीक है। इसके बाद बात कर लेते हैं तो ट्वेल्थ के बाद देखो आप इसको अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। इसके बाद ऑनलाइन एप्लीकेशन जो है वो आपकी नाइनटीन जून से स्टार्ट हो गई है, ट्वेंटी फर्स्ट जुलाई तक आपकी ये जो रजिस्ट्रेशन है वो ओपन रहेगा। इसके बाद आपका रिटन एग्जामिनेशन और जनरल फिटनेस तेईस जुलाई को, यानी कि इक्कीस जुलाई को जो ये डेट्स क्लोज हो रही हैं उसके विद इन दो हफ्ते में आपका जो पूरा प्रोसीजर है वो यहाँ का ओवर हो जाएगा और आपको एडमिशन यहाँ पे मिल जाएगा। एप्लीकेशन की जो फीस है वो फाइव हंड्रेड रुपीज है, नॉन रिफंडेबल है, तो इसकी कोई टेंशन नहीं है, फॉर्म भरने का और फिर वहां पे एग्जाम देने जाना। बाकी जितनी information है मैं आ जाता हूँ यहाँ पे प्रोस्पेक्टस में और यहाँ पे मैं आपको फटाफट सारी चीजें शेयर कर देता हूँ, ठीक है।
जैसे कि मैंने बोला कि आपको अप्लाई करना चाहिए कि नहीं, तो एक चीज ध्यान रखो कि यहाँ का फॉर्म भरो, यूनिवर्सिटी जाओ, वहां पे सारी चीजें देखो और फिर डिसाइड करना, वहां पे फैकल्टी से बात करना, इंफ्रास्ट्रक्चर देखना और फिर देखना कि आपको वहां पे अप्लाई करना है या फिर नहीं, ठीक है। चलो, क्योंकि ऑप्शन आपके पास एक है तो ये मत सोचो कि नहीं यार नहीं जाना है, जाओ बिल्कुल जाओ। चलो कुछ चीजें यहाँ पे मैं शेयर कर देता हूँ। आठ सेमेस्टर्स का प्रोग्राम होने वाला है। यहाँ पे आपको किसी एक मेजर सब्जेक्ट में, तीन मेजर सब्जेक्ट में से कोई एक मेजर सब्जेक्ट सेलेक्ट करना है, यानी कि स्पोर्ट्स बायोमैकेनिक्स, स्पोर्ट्स साइकोलॉजी या फिर स्पोर्ट्स फिजियोलॉजी। इन तीन मेजर सब्जेक्ट में से कोई एक मेजर सब्जेक्ट आपको सेलेक्ट करना है जिसपे आपको मेन फोकस कराया जाएगा। इसके अलावा और भी जितने बेसिक सब्जेक्ट्स हैं जैसे कि एनाटॉमी फिजियोलॉजी है, स्पोर्ट्स ट्रेनिंग है और भी जितने हेल्थ एजुकेशन है, ये सारे सब्जेक्ट्स तो वहां पे आपको पढ़ाए ही जाएंगे जो कि चार साल के बीपीएड में होते हैं, लेकिन आपका एक मेजर फोकस जो वो यहाँ पे कराया जाएगा। इसके बाद कुछ जो गेम्स है स्पेशलाइजेशन यहाँ पे कर सकते हैं वो है track and field, football, badminton और खो खो। देखो यहाँ पे क्या है, अभी बेसिकली चार गेम्स यहाँ पे मेंशन है क्योंकि यूनिवर्सिटी नहीं है, तो आप अगर इन चारों गेम में से किसी गेम के हो तो आप बिल्कुल अपने अपने गेम में जाके यहाँ पे स्पेशलाइज्ड हो सकते हो। अगर आपके पास इन चारों गेम के अलावा आप किसी और गेम के हो तो आप अगर इन चारों में से कोई गेम खेल सकते हो तो उनसे स्पेशलाइज होना शुरू हो जाओ, क्योंकि जैसे मेरी फैकल्टी से बात हुई थी उन्होंने मुझसे कहा कि बहुत ही जल्दी सारे ही गेम्स वहां पे अवेलेबल हो जाएंगे, क्योंकि अभी फैकल्टी कम है तो गेम्स भी कम है। जैसे जैसे फैकल्टी आती जाएगी आपकी जो स्पेशलाइजेशन है वो आपके नए नए वहां पे ऐड होते जाएंगे। तो Physical Education वैसे भी एक ऐसा सब्जेक्ट है जो आपको टीचर बनने पे फोकस करेगा, एक कोच बनने पे फोकस करेगा। तो आपको गेम के अलावा भी जितनी सारी चीजें हैं पढ़ाई से रिलेटेड वो तो वहां पे बहुत अच्छे से कराई जाएंगी। गेम अगर नहीं है तो आप किसी दूसरे गेम से स्टार्ट कर सकते हो और जैसे ही आपका गेम ऐड होगा आप उसमें चेंज कर लोगे, उसमें आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। लेकिन अगर आप बीपीएड करना चाहते हो ट्वेल्थ के बाद तो मेरे ख्याल से आप यहाँ पे किसी दूसरे भी स्पेशलाइजेशन से जाके वहां पे कर सकते हो। इसके बाद आपको एटलीस्ट फाइव दूसरे गेम्स का एक्सपोजर मिलेगा, यानी कि आपको दूसरे गेम्स भी सिखाए जाएंगे जो कि बहुत जरूरी है। इसके बाद कुछ और बेसिक चीजें हैं वो आप यहाँ पे रीड कर सकते हो। मैं इस प्रोस्पेक्टस का लिंक जो है वो डाल दूंगा। इसके बाद देखो एड्रेस दिया हुआ है कहाँ पे, डिब्रूगढ़ असम में ये यूनिवर्सिटी है। नंबर ऑफ सीट्स फिफ्टी में बता चुका हूँ, डेट्स हम डिस्कस कर चुके हैं, ये सारी चीजें डिस्कस हो गई हैं। डॉक्यूमेंट्स की बात कर लेता हूँ जो आपको ऑनलाइन अभी जब हम फॉर्म फिल करना मैं आपको बताऊंगा तो वहां पे कैसे आपको डालने हैं और कौन कौन से हैं वो इंपॉर्टेंट है। डेट ऑफ बर्थ का प्रूफ डालना है जिसमें आपकी हाई स्कूल की एडमिट कार्ड हो सकता है, मार्कशीट या फिर ट्वेल्थ का आपका सर्टिफिकेट हो सकता है। इसके बाद मार्कशीट और पासिंग सर्टिफिकेट टेंथ का और ट्वेल्थ का, स्पोर्ट्स अचीवमेंट आपको अपलोड करना है, कास्ट सर्टिफिकेट अगर आपको लगाना है तो आप वो अपलोड करना है, मेडिकल फिटनेस सर्टिफिकेट आपको मेडिकल ऑफिसर किसी भी गैजेटेड या फिर डिस्ट्रिक्ट हेल्थ ऑफिसर से बना के यहाँ पे अपलोड करना होगा। उसके बाद फोटो और सिग्नेचर दो ऑप्शंस और यहाँ पे हैं। तो अभी जब हम फॉर्म फिल करेंगे तो सारी चीजें मैं आपको दिखाऊंगा। एलिजिबिलिटी बिल्कुल ट्वेल्थ आप क्वालिफाइड होने चाहिए, फिफ्टी परसेंट मार्क्स अगर जनरल और ईडब्ल्यूएस से हैं और फोर्टी फाइव परसेंट मार्क्स अगर आप अदर कैटेगरी से बिलोंग करते हैं। तो सीट्स वगैरह यहाँ पे मेंशन है, आप देख सकते हो।
बाकी सारे चीज़ें आप रीड कर सकते हो। अब हम आ जाते हैं सिलेक्शन क्राइटेरिया पे कि आपका सिलेक्शन यहाँ पे कैसे होगा। सबसे पहले आपका है रिटन टेस्ट, सेकंड है जनरल फिटनेस टेस्ट जिसमें आपका बेसिक मोटर एबिलिटी टेस्ट होने वाला है, उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। स्पोर्ट्स अचीवमेंट यानी कि पार्टिसिपेशन, जो जिस भी गेम में आपके पास अचीवमेंट्स हैं उसके मार्क्स, मार्क्स कितने मिलेंगे वो भी नीचे हम डिस्कस करेंगे। और लास्ट में आपका एक बेसिक सा इंटरव्यू होगा जहां पे फैकल्टी मेंबर्स आपसे इंटरेक्ट करेंगे, तो वो भी बहुत ईजिली आपका हो जाएगा। रिटन टेस्ट की अगर मैं बात करूं तो English, reasoning ability, general knowledge में करंट अफेयर्स एंड स्पोर्ट्स बहुत अच्छी चीज है कि यहाँ पे मेंशन करके रखा है तो आप ज्यादा कंफ्यूज नहीं होगे। और सब्जेक्ट मैटर नॉलेज यानी कि आप जिस सब्जेक्ट में आ रहे हो, Physical Education में आ रहे हो, तो आपने 12th में पढ़ा होगा, तो बेसिक से क्वेश्चन आपसे वहां पे पूछे जाएंगे और ज्यादा कुछ नहीं पूछा जाएगा। वेटेज यहाँ पे 50% दी हुई है, यानी कि आप जितने भी मार्क्स इसमें टोटल स्कोर करोगे रिटर्न में उसका 50% जो है वो यहाँ पे निकाल लिया जाएगा। जनरल फिटनेस टेस्ट में आउट ऑफ 40 जितना स्कोर करोगे तो उसका 20% निकाल लिया जाएगा। स्पोर्ट्स अचीवमेंट में 40 में से जितना स्कोर करोगे उसका 20 और इंटरव्यू का 10% निकाल के टोटल आपका ये जो 100% है वो आपका यहाँ पे ऐसे बन जाएगा। ध्यान रखना मेरिट जो होगी वो इन चारों के ही टोटल से बनेगी, ठीक है। ऐसा नहीं है कि फिर फिटनेस टेस्ट जो है वो आपका क्वालिफाइंग है या फिर कोई चीज हटे हट जाएगी, नहीं, चारों ही चीज का जो टोटल होगा उससे ही लेके आपका जो पूरा परसेंटेज होगा वो यहाँ पे मेरिट आपकी बनने वाली है, ठीक है। इसके बाद अगर आपका सिलेक्शन हो जाएगा तो ये कुछ डॉक्यूमेंट्स यहाँ पे दिए हुए हैं पेज नंबर 30 पे जो आपको ओरिजिनल लेके वहां पे जाने होंगे, ठीक है। इसके बाद फीस स्ट्रक्चर की बात अभी हम नीचे करेंगे। कोर्स information यहाँ पे देखो पूरी दी हुई है, आप आराम से प्रोस्पेक्टस अपना यहाँ पे बैठ के पढ़ सकते हो, सारी चीजें आपको यहाँ पे पढ़ने को मिल जाएंगी कि आप वहाँ पे क्या सब्जेक्ट पढ़ने वाले हो, किस तरीके से आपको ग्रेडिंग होगी। इसके बाद एनेक्सर 1 पे आपको यहाँ पे मिल गया है एंटी रैगिंग का सर्टिफिकेट, जो कि आपको नोटराइज कराना होगा हंड्रेड रुपीज के स्टैम्प पेपर पे जब आपका एडमिशन हो जाएगा। तो ये जब एडमिशन आपका हो जाएगा उस समय की चीजें हैं जो आपको वहां पे देनी होंगी। तो दो फॉर्म है आपका पेज 37, 38 पे आप इसको करवा सकते हो। सिंपली आप इसको लेके जाओगे किसी भी वकील के पास तो वो आपको कर देंगे हेल्प उसमें। उसके बाद देखो यहाँ पे फीस स्ट्रक्चर पूरा दिया हुआ है। फर्स्ट सेमेस्टर की जो फीस है वो है 58,350, उसके बाद 38,100 रुपीज जो आपकी बाकी सारे सेमेस्टर की फीस है। पहले सेमेस्टर में जैसे कि मैं आपको पहले बता चुका हूँ, यूनिफॉर्म फीस है या फिर कॉशन मनी है, आईडी कार्ड फीस होती है, ये सब ज़्यादा होती है। इसकी वजह से पहले सेमेस्टर में फीस ज़्यादा हो जाती है, उसके बाद जो है फीस आपकी अकोमोडेट हो जाएगी। एक चीज़ इसमें मैं आपको और मेंशन कर दूं, मैं आपको क्लियर कर देता हूं, वैसे कि वहां पे फैकल्टी आपको पूरी इस चीज़ को क्लियर करेगी। हॉस्टल जो है वो कॉलेज के अपने नहीं है, इनके टाई अप हैं दूसरे हॉस्टल्स के साथ, जहां पे ये आपकी पूरी हेल्प करेंगे आपको अकोमोडेट कराने की। यानी कि अगर कॉलेज आपको अकोमोडेट कराता है किसी एक पर्टिकुलर हॉस्टल में, तो ये जो फीस यहाँ पे मेंशन है 25,000, ये आपको कॉलेज को ही पे करनी होगी। लेकिन किसी कंडीशन में बहुत कम चांसेस हैं ऐसे, जैसे कि मैंने फैकल्टी से बात करी, उन्होंने मुझको इंश्योर किया, लेकिन फिर भी अगर बाई चांस कॉलेज आपको अकोमोडेट नहीं करा पाता है तो आपको खुद ही बाहर अकोमोडेशन देखना पड़ेगा, जहां पे जिसके बाद आपको 25,000 रुपीज जो फीस है ये कॉलेज को पे नहीं करना पड़ेगा और आप ये जो पूरा पेमेंट है आप जहां भी रुकोगे अपने हिसाब से पे करोगे। तो ये चीज आपको तब पता चल जाएगी जब आप अपना फिजिकल देने जाओगे या फिर जब आपका रिजल्ट आ जाएगा तो ये सारी चीज़ें आप वहाँ पे क्लियर कर सकते हो। पूरे टीचर्स आपकी अच्छे से वहाँ पे हेल्प करने वाले हैं, किसी भी तरह की प्रॉब्लम आपको नहीं होगी, ठीक है। इसके बाद जो भी information आप यहाँ पे रीड कर सकते हो। इसके बाद देखो यहाँ पे पेज नंबर 40 पे आपका एक सिंपल सा सैंपल पेपर दिया हुआ है कि किस तरह के क्वेश्चंस आने वाले हैं। जिस तरीके से मैं सैंपल पेपर को पढ़ सकता हूँ, बहुत ही बेसिक सा पेपर है, बिल्कुल भी टेंशन मत लेना कि क्या आ जाएगा पेपर में, बहुत अपना बेसिक सी पढ़ाई करके जाना। स्पोर्ट्स के क्वेश्चन का देखो यहाँ पे एग्जाम्पल दिया हुआ है कि किस तरह के क्वेश्चन हैं, तो आप इनको भी यहाँ पे इजिली पढ़ के जा सकते हो ताकि आपके अच्छे मार्क्स इसमें आए, ठीक है। फिजिकल फिटनेस टेस्ट की बात कर लें तो जनरल मोटर एबिलिटी टेस्ट जैसा ये आपका है, जहां पे आपके 50 metre sprint, standing broad jump, medicine ball overthrow, partial curl up और वन माइल रन जो है, पार्शियल कर्ल अप बेसिकली आपका सिटअप्स हो गया और वन माइल रन जो है, ये इतने इवेंट्स आपके होने वाले हैं। मार्किंग सिस्टम जो है वो पूरे यहाँ पे दिए हुए हैं, तो आप इस प्रोस्पेक्टस से देख सकते हो कि कितना स्कोर करने पे आपको कितने मार्क्स मिल रहे हैं। ऑब्वियसली जितने ज्यादा मार्क्स स्कोर करोगे उतना अच्छा मेरिट में आपको ऑप्शन यहाँ पे मिलेगा। इसके बाद लास्ट जो चीज यहाँ पे दी हुई है वो दिए हुए हैं आपके सर्टिफिकेट के मार्क्स, इसको भी आप रीड कर सकते हो। अगर आपने वर्ल्ड चैंपियनशिप या किसी भी इंटरनेशनल लेवल पे परफॉर्म किया है तो उसके कितने मार्क्स हैं, national games, senior nationals, Khelo India games, SGFI में अगर आपने पार्टिसिपेट किया है तो उसके कितने मार्क्स हैं, और डिस्ट्रिक्ट लेवल पे केवीएस में, एनवीएस, सीबीएसई या फिर क्लस्टर्स में अगर आपने खेला है तो उसके यहाँ पे कितने मार्क्स मिल रहे हैं, ठीक है। आपको यहाँ पे सीधे सीधे एक ही सर्टिफिकेट अपलोड करना है जो आपका मेजर सर्टिफिकेट होगा, और ये जो है वो आपको एडमिशन के टाइम ही अपलोड कर देना है, ठीक है। कोई भी गेम यहाँ पे मेंशन नहीं है, तो अगर आप किसी भी अच्छे गेम से हो, मेजर गेम अगर आपका है, और जनरली जो हमारे एसजीएफआई की लिस्ट में होता है या फिर एमवाईएएस की लिस्ट में होता है, ministry of youth affairs and sports की लिस्ट में, वो सारे गेम कंसिडर किए जाते हैं, तो ऑब्वियसली वो यहाँ पे भी कंसिडर आपके किए जाएंगे, ठीक है। चलो अब मैं आ जाता हूँ फटाफट आपको फॉर्म पे कि आपको फॉर्म कैसे फिल करना है। मेन पेज पे आप आएंगे तो यहाँ पे आपको एडमिशन का ऑप्शन दिखेगा। यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपके सामने एक पेज खुलेगा जहां पे देखो प्रोस्पेक्टस आएगा, जनरल इंस्ट्रक्शंस आ जाएंगे जो मैं आपको बता चुका हूँ, प्रोस्पेक्टस बता चुका हूँ। आपको क्लिक करना है यहाँ पे अप्लाई ऑनलाइन पे। अप्लाई ऑनलाइन पे क्लिक करने के बाद आपको देखो नीचे यहाँ पे एक ऑप्शन दिखेगा रजिस्टर हेयर का, जहां पे आपको नीचे क्लिक करना है। रजिस्टर हेयर पे जैसे आप क्लिक करोगे आपके सामने एक पोर्टल खुलेगा। यहाँ पे आपको अपनी बेसिक डिटेल, नाम, email ID, gender, mobile number सब डालना है। ईमेल आईडी जब आप यहाँ पे डालोगे तो आपको यहाँ पे ईमेल को वेरीफाई करना होगा। जैसे ही आप ईमेल आईडी डाल के ईमेल वेरिफिकेशन पे क्लिक करोगे तो आपको ईमेल पे ओटीपी जाएगा, उसको वेरीफाई कर देना। तो यहाँ पे ये ग्रीन कलर का हो जाएगा वेरीफाइड। उसके बाद सारी चीजें फिल करके यहाँ से आपको रजिस्टर कर देना है। रजिस्टर करने के बाद आप दोबारा आ जाओगे साइन इन पेज पे। एक चीज का ध्यान रखना कि रजिस्टर करने के बाद ये अपनी तरफ से आपको एक पासवर्ड देंगे जो आपको नोट करना होगा, और पहली बार आपको उसी पासवर्ड से यहाँ पे लॉगिन करना होगा। जैसे ही आप उस पासवर्ड से लॉगिन करेंगे तो नेक्स्ट टाइम जब आप यहाँ पे आओगे, इस पेज के जस्ट पहले आपको एक और पेज मिलेगा जहां पे आप अपनी तरफ से एक नया पासवर्ड वहां पे डाल के फीड करके अपना अकाउंट रेडी कर सकते हो, ठीक है। जब आप इस पेज पे आ जाओगे तो देखो तीन ऑप्शंस यहाँ पे हैं। सबसे पहले आपको एक प्रोफाइल वाला है, यहाँ से स्टार्ट करना है। मैंने एक डमी फॉर्म पहले से ही यहाँ पे भर के रखा है आपके लिए ताकि आपको समझाने में ज्यादा टाइम ना लगे।
तो बेसिक्स यहाँ पे information है, नाम, gender, religion, mobile number, marital status, nationality, category, ये सारी चीज़ें, फिर आपका एड्रेस है, ये सब डाल के आपको सिंपली यहाँ पे सेव कर देना है। बहुत सिंपल सा फॉर्म है, बिल्कुल भी कुछ भी टफ नहीं है। नेक्स्ट पेज आपका कुछ इस तरीके का खुलेगा। सिंपल से दो ऑप्शंस यहाँ पे हैं, ये सेलेक्ट रहेगा, आपको यहाँ पे अंडर ग्रेजुएट क्लिक कर देना है और बीपीएड आपको यहाँ पे ऑप्शन मिल जाएगा, तो आप यहाँ पे इसको आगे चल के कंटिन्यू कर सकते हो। ये भी आपका सेव हो जाएगा। इसके बाद आपको यहाँ पे डालने हैं अपने टेंथ और ट्वेल्थ के मार्क्स, आपको अपना बोर्ड डालना है, ईयर, मार्क्स ऑब्टेन, डिवीजन क्या थी, सब्जेक्ट्स क्या क्या पढ़े थे, वो सब डालना है, नीचे स्ट्रीम डाल देनी है। यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलेगा एक सर्टिफिकेट अपलोड करने का, जो कि आपको यहाँ पे अपलोड करना है। जैसे मैंने खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स में पार्टिसिपेट किया था लास्ट ईयर, तो मैंने वो डाल दिया, लेवल ऑफ कॉम्पिटिशन डाल दिया, पोजीशन थी या पार्टिसिपेशन, तो मेरा पार्टिसिपेशन था तो मैंने वो डाला, ईयर डाल दिया। सर्टिफिकेट में ऊपर एक सीरियल नंबर होता है, एंक्लोजर नंबर होता है, वो आपको यहाँ डालना है और यहाँ पे आपको फाइल को अपनी जो है वो सिंपली आके यहाँ पे अपलोड कर देना है। तो सिंपली अपनी पीडीएफ को अपलोड करने के बाद आपको यहाँ पे सेव एंड नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। ये काफ़ी देर से प्रोसेस हो रहा है, तो मेरे ख्याल से किसी सर्वर प्रॉब्लम की वजह से ये अभी फॉर्म आगे नहीं बढ़ पा रहा है। लेकिन इसके बाद आपका जो फॉर्म है वो डॉक्यूमेंट अपलोड वाले पोर्शन पे जाएगा, जहाँ पे बहुत सिंपली सारे डॉक्यूमेंट्स दिए हुए हैं कि आपको कैसे कैसे कौन से अपलोड करने हैं। जो मैंने आपको प्रोस्पेक्टस में बताए थे वही सारे डॉक्यूमेंट्स वहाँ पे आपसे मांगे जाएंगे। आ, लेकिन एक चीज़ ध्यान रखना कि आपको यहाँ पे सेल्फ अटेस्टेड डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने हैं। सेल्फ अटेस्टेड का मतलब है कि आपको जो डॉक्यूमेंट आप अपलोड कर रहे हो, फॉर एग्जाम्पल अगर आप अपनी डेट ऑफ बर्थ अपलोड कर रहे हो, मार्कशीट लगा रहे हो, तो उस मार्कशीट का साफ सा एक प्रिंट निकल रहोगे, उस ए फोर शीट के नीचे आप अपना सिग्नेचर करोगे, अपना जो डेट है वो डालोगे जिस दिन आप कर रहे हो, और साथ में उसके लिखोगे सेल्फ अटेस्टेड। इसका मतलब ये होता है कि जो डॉक्यूमेंट है वो कंप्लीटली ट्रू है और आपकी पोजीशन में है और आप कोई भी गलत डॉक्यूमेंट वहां पे अपलोड नहीं कर रहे हो और उसी डॉक्यूमेंट का आप ओरिजिनल कॉपी जो है वो कॉलेज को सबमिट कर पाओगे। ठीक है, उसके बाद डिक्लेरेशन आ जाएगा। सिंपली आपको वहां पे कुछ डिक्लेरेशन देने हैं येस करके, और फिर पेमेंट करके आपका जो फॉर्म है वो सबमिट हो जाएगा और सारी information जो होगी वो आपको मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी के थ्रू मिल जाएगी। बाकी जितनी भी नई नई information होगी वो सब आपको मिलती रहेगी वेबसाइट पे। तो बहुत ही सिंपल सा फॉर्म था। आ, मैं बिल्कुल सजेस्ट करूंगा कि आप इस यूनिवर्सिटी में अप्लाई करिए। फैकल्टी मेंबर्स यहाँ के बहुत अच्छे हैं, नई यूनिवर्सिटी है इसलिए बहुत ज़्यादा भी मेरे पास हिस्ट्री नहीं है कि कोर्सेज कैसे हैं, लेकिन फिर भी मैं आपको सजेस्ट करूंगा, मैं आपको सजेस्ट करूंगा, डिसीजन आपका होगा, ध्यान रखना कि आप वहां पे जाओ, अपना एंट्रेंस रिटन टेस्ट दो, एक एक्सपीरियंस लो, वहां के फैकल्टी से मिलो, इंफ्रास्ट्रक्चर को बढ़िया से वहां पे देखो, सारी चीजें मॉनिटर करो, कोर्स को समझो, वहां के आउटकम्स क्या हो सकते हैं पढ़ने के उनको जानो। उसके बाद आप डिसाइड करना कि आपको वहां पे एडमिशन लेना है कि नहीं। कोई आपको फोर्स नहीं कर रहा है, इसका मतलब फॉर्म भर दिया इसका मतलब ये नहीं है कि आपको वहीं पे ही एडमिशन लेना है। अगर आप वहां पे आपको लगता है कि आप वहां पे जाके पढ़ाई कर सकते हो तो बिल्कुल वहां पे जाओ और अच्छे से पढ़ाई करके वहां से अपनी डिग्री को कंप्लीट करो, right. So thank you so much for watching this video. उम्मीद करूंगा सारी चीजें क्लियर हो गई होंगी। फिर भी कोई डाउट है तो नीचे कमेंट सेक्शन में आप मुझसे पूछ सकते हो। Stay safe.